इन सभाव में जनरली हम 6 से सवा साथ तक प्रभु के वचन का ध्यान करते हैं प्रभु का वचन या प्रभु के वचन से मेरा तात्पिर है पावित्र बाइबल पावित्र बाइबल को लगबग 40 लेख को ने देड़ हजार साल में लिखा था इसको किसी एक प्यक्ति ने एक साथ नहीं लिखा है ईश्वर की और से प्रभु की और से प्रेर ना पाकर इन 40 लोगों ने प्रभु का वचन लिख कर हमको दिया और इन 15,000 सालों में इन लोगों ने जो लिखा वो सब इस एक ग्रण्त में हमको मिलता है और इस ग्रण्त को आप खोल कर देखेंगे तो आप पाएंगे कि इसमें 66 छोटे छोटे पुस्तक हैं जिनको दो अलग खंडों में बाटा गया है एक पुरान नियम कहलाता है या पुरानी वाचा कहलाती है एक नया नियम ये नई वाचा कहलाती है आज से 2000 साल पहले जब प्रभु ईशु जिनको लोग ईशा भी कहते हैं खासकर उत्तर भारत में ईशा शब्द का ज्यादा प्रचलन है देट्षिन भारतियों के बीच में जब वो लोग हिंदी में उसी व्यक्ते का नाम लेते हैं तो ईशु नाम का ज्यादा चलन है हम चुकी देट्षिन भारत में हैं इसलिए मैं ईशु नाम को उपयोग करने जा रहा हूँ प्रभु ईशु जब संसार में पधारे थे और इन दिनों नए नियम से एक एक पोर्शन लेकर एक एक हिसा पढ़कर हम उसकी व्याख्या सुन रहे हैं जिससे कि हम में से हर व्यक्ती ये जान सके कि मेरे और आपके जीवन के लिए प्रभु की क्या इच्छा है मेरे और आपके जीवन में प्रभु की जो इच्छा है उसको हमें बताने के लिए ही प्रभु ने अपना वचन दिया है और ये बात मैं याद दिलाना चाहता हूं कि प्रभु का ये वचन हिंदुस्तान की सभी भाषाओं में उपलब्द है यही मेरे पास मेरे सामने कम से कम पाँच भाषाओं में ये रखे हुए है जरुरत पढ़ने पर हिंदुस्तान की सभी भाषाओं में हम इसके इंतजाम करके आपको दे सकते हैं और इसलिए यदि प्रभु के वचन को आप अपनी भाषा में पढ़ना चाहते हैं हमको बताइए थोड़ा सा समय दीजे हम आपको मंगा कर देंगे मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ कि सैकडों हजारों लोगों ने अपने जीवन सिर्फ इस बात के लिए अर्पित कर दिया था कि प्रभु के वचन का अनुवाद इंदुस्तान की हर भाषा में हो सके आज संस्कृत से लेकर यह जो प्रदेश केरल यहां तक की भाषा में बाइबल का अनुवाद उपलब्द है यह बात भी मैं याद दिलाना चाहता हूँ उसमें से जो दूसरा खंड है जो प्रभु ईशु के इस संसार में आगमन के बाद लिखा गया था वो इस तरह से अलग से छोटी पुस्तिका के रूप में आपको लगेगा कि यह क्या जरासी डैरी है इसमें क्या है ऐसा नहीं है यह विशेश प्रकार के पेपर पर छोटे अच्छरों में चापा गया है इसलिए यह इतना छोटा लग रहा है बाकी भाषाओं में जब सामान्य नॉर्मल साइज में जब प्रिंट किया जाता है तो यह इतना बड़ा होता है लेकिन हर व्यक्ति सुविधा के अनुसार इसका पाठ कर सके इसको हर जगे जरूरत पढ़ने पर थेले में डाल कर ले जा सके इसके लिए ऐसे छोटे एडिशन में चापा गया है और यह नया नियम जो है आप हमसे गिफ्ट के रूप में ले जा सकते हैं इसके लिए कोई पैसे की जरूरत नहीं है यह जो कम्प्लीट बाइबल है इसके लिए एक मामुली सी कीमत देनी होगी इस सभा में ऐसे कई भाई लोग हैं जो इस छोटे एडिशन के चापने और इसके वितरन के साथ जुड़े हुए हैं यह भाई जिन्होंने अभी खड़े होकर एनाउंस किया था उसके लावा मुझे नहीं मालूम कौन कौन हैं लेकिन वो सभी संस्था से जुड़े हुए हैं जो प्रभू के वचन को बहुती सुवीधा जैनक साइज में प्रिंट करके उपलब्द करवाता है और इसलिए अपनी जरूरत के लिए इसको ले जाना ना भूलें और मेरा नुमान है कि उनके पास ऐसे संसकरण हैं जो बहुती सस्ते में हम खरीद कर अपने दोस्तों को बाट भी सकते हैं तो इसलिए जहां तक प्रभु के वचन की बात है उससे अज्ञान ना रहें इस बात को कहकर आज मैं प्रभु के वचन से एक भाग पढ़ना चाहता हूँ पिछले हफ़ते मैंने ये बात बताई थी कि सामAnn ये ज्यान या General Knowledge की कोई भी पुस्तक आप ले लें तो उस पुस्तक में ये पूछा जाता है कि फलाना दुनिया की सबसे उची चोटी परवद की चोटी कौन सी है दुनिया में सबसे लंबी नदी कौन सी है हिंदुस्तान के राष्टर पिता कौन है इन सब का उत्तर हम सब को मालूम है उसी के बीच एक प्रश्णी जनरल नौलेज की किताबों में पूछा जाता है कि जगत की जोती संसार की जोती कौन है और सभी जनरल नौलेज की किताबों में उसका उत्तर है प्रभू यिशु मजे की बात यह है कि जनरल नौलेज की इन पुस्तकों की रचना जिन लोगों ने की है या जो लोग करते हैं वे प्रभु ईशू के अनियाई नहीं है लेकिन अनियाई ना होते हुए भी उनको प्रभु के बारे में एक विशेश बात मालूम है कि प्रभु इस संसार की जोती है आज मैं उस प्रभु के जीवन से एक छोटा सा हिस्सा पढ़ के सुनाना चाता हूँ एक्चली प्रभु की जीवनी चार लोगों ने प्रभु के चार अनियाई ने लिखी है जो इस पुस्तक के शुरू के चार मुक्स के रूप में हमको दिखता है इन चार अनियाईयों ने प्रभु के जीवन को चार अलग-अलग कोण से देखा और इस तरह से उन्होंने लिखा उसमें से एक-एक हिस्सा हम पढ़कर उसका क्या मतलब है मेरे और आप के लिए ये देखते हुए जा रहे हैं आईए आज प्रभु ईशु की जीवनी से एक पोर्शन मैं आपको पढ़कर सुनाना चाहता हूँ मत्ती रिचित सुसमाचार जिनके पास ये नहीं है वो सिर्फ सुन लें जिनके पास है उनके पढ़ने के लिए मैं ये हवाला दे रहा हूँ मति रिचित सुस्माचार चोथे अध्याय के 18 पत से मैं आपको पढ़कर सुना रहा हूँ यहाँ प्रभु ईशू के बारे में हम देखते हैं कि प्रभु गलील नामक जील के किनारे फिरते हुए प्रभु ने दो भाईयों को देखा एक का नाम था शमौन और एक का नाम था अंद्रियास इस तरह के नाम इन दिनों 20 वी शताबदी में अपने समझ में नहीं होते मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि यह घटना जो मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ या पढ़कर सुना रहा हूँ यह घटना 2000 साल पहले मद्यपूर में हुई थी जहां इस तरह के नाम बहुत आम हुआ करते थे तो दो लोगों को देखा पेशे से मचुए थे एक का नाम था पत्रस एक का नाम था अंद्रियास प्रभू ईश्यू ने उनसे कहा मेरे पीछे आओ मैं तुमको मनिश्यों को पकड़ने वाला मचुआ बनाऊंगा ये मचुआ क्या होता है हम सब जानते हैं जो लोग मचली पकड़ते हैं उनको मचुआ कहा जाता है और हम इस बात को जानते हैं कि बहुती कठोर और बहुती कठिन पेशा होता है लोग जब अपने घरों में आराम से सो रहे होते हैं उस समय ये बेचारे लोग नाओं में बहुत गहरी नदियों में बहुत गहरी चीलों में जाकर रात बर जाल डालते हैं जिसे की मचली पकड़ सके ना तो ऐसा पेशा है जहां आदमी को आराम मिलता है ना ही ऐसा पेशा है जो आदमी को करोड़ पती बना सकता है एक सामान्य पेशा है इस सामान्य पेशे के दो लोगों को जब प्रभु ने देखा तो उन्हें ने कहा कि देखो मेरे बच्चों तुम लोग सारी जिन्दगी भर मचली पकडने वाले थे छोड़ दो मेरे अनियाई बन जाओ मैं तुमको मनिशों को पकडने वाला बना दूँगा इसका क्या मतलब है कि इसका मतलब है कि जिस तरह से आप जाल डालके मचली पकड़के उसको खैच के ला के बाजार में बेच देते हैं कि इसका मतलब ये है कि आहिंदा बाजार में जाके दस बीस आदमी खड़े हूं उनके जाल डाल दिया और वो जो जाल है उसमें डालके पकड़के लाके उन सब को गुलामी में बेच दिया जी नहीं इसका मतलब यह है प्रभु ने बाद में अपने शिश्यों को बताया कि मनिश्यों को पकड़वाने वाले का मतलब क्या है या पकड़ने वाले का मतलब क्या है प्रभु के कहने का मतलब था कि इस दुनिया में करोडों लोग है जो अंदकार में जी रहे हैं करोडों लोग हैं जो सुबह उठते हैं दिन बर रोजी रोटी के लिए संगर्श करते हैं, घर वापस आते हैं, सो जाते हैं, अगले दिन फिर वही करते हैं, उनके जीवन में उनसे पोछा जाए कि भहिया ये सब किस लिए कर रहे हो? तो उसका जवाब होगा कि भाई साब मैं पापी पेट के लिए कर रहा हूँ उनसे यह दिया अगला प्रशन पूछो कि इस पापी पेट के लिए कब तक ये करोगे तो उसका उत्र होगा कि भाईया जब तक मैं इस संसार में हूँ तब तक करूँगा और यदि उससे एक तीसरा प्रश्न पूछा जाए कि इस पापी पेट के लिए ये सब करने से तुमको क्या मिल रहा है तो ज्यादातर लोगों का जवाब यह होगा क्या मालूम क्या मिल रहा है मुझे तो नहीं समझ में आता कि कुछ मिल रहा है यह है असली परेशानी आपको लगता है क्या कि इस संसार के प्रभू ने मनिश की स्रिष्टी करके उसको इस संसार में ऐसे ही रख दिया फालतू में सुबह उठो दिन बर कड़ी मेहनत करो रात को सो जाओ अगले दिन फिर से उठो मेहनत करो सो जाओ क्या आपको लगता है कि इस संसार के प्रभू ने इस संसार के स्रिष्टा ने मेरी और आपकी स्रिष्टी इस तरह से एक अर्थ हीन बिना किसी मतलब के जीवन के लिए किया है नहीं प्रभू का वचन बहुत स्पष्ट तया ये बात बताता है बचन में हम ये पढ़ते हैं कि मनिश को इस संसार में प्रभू ने एक मकसद के साथ एक उद्देशी के साथ रखा है लेकिन जादातर लोग उस उद्देशी को नहीं जानते क्योंकि उन्होंने कभी भी पलट कर प्रभू से ये पूछने की कोशिश नहीं की कि ए प्रभू आपने मुझे इस संसार में भेजा मुझे यहां साथ, सब्तर, असी, नब्बे या सौ साल तक रखने का प्लान किया है है प्रभू इसके पीछे आपका क्या उद्देश्य है क्या आपका उद्देश्य सिर्फ इतना है कि मैं रोज सुबह उठूँ मेहनत करूँ, परेशान हूँ, बीमार हो जाओँ, उसके अलावा दूसरों के लिए पैसा कमाओँ दूसरों के द्वारा धोका दिया जाए, लूटा जाओँ, क्या प्रभू आपने मेरे, मुझे मेरी सृष्टी सिर्फ इस कारी के लिए कि कभी पूछा है क्या आपने, बही जब तक पूछेंगे नहीं, तब तक सृष्टा आपको जवाब कैसे देंगे, जिनोंने मेरी और आपकी सृष्टी की है, उस व्यक्ति से जाके, है प्रभू, मेरे जीवन के बारे में आपका क्या उद्देश् जब तक हम नहीं पूछेंगे तब तक हमको उद्देश्य कैसे मालूम होगा, हम सबने जानवर देखे हैं, जानवर जब बीमार हो जाता है तो उसको दवा पिलानी पड़ती है, तो जानवर को दवा कैसे पिलाई जाती है, बाकायदा गलास में लाके ले बेटे पी ले, ऐ इसका सर कोई व्यक्ति उपर को उठाता है और फूर उसमें डाला जाता है, ऐसे दवा उसके पेट में पहुँचती है, मनिश एक जानवर नहीं है, जिसका गलाद आपकी ईश्वर उससे कहे कि ले ये मेरी इच्छा है, इसको समझ ले, नहीं, मनिश की सृष्टी, जबरदस्ती आके हम में से हरेका गला पकड़के और जैसे जानवर को दवा पिलाई जाती है, इस तरह से जबरदस्ती अपनी इच्छा हमको नहीं बताते, बलकि प्रभु अपना वचन हमको देने के बाद प्रभु हमसे ये उम्मीद करते हैं कि हम में से हर व्यक्ति प्रभु मेरे जीवन के लिए मेरे प्रती आपकी क्या इच्छा है मुझे बताईए मुझ पर प्रगट कीजिए जिससे कि मैं उस इच्छा के अनसार जीवन बिता सकूं और जब कोई व्यक्ति इस तरह से प्रभु से याचना करता है तब प्रभु दो रास्ते से उसको एक है प्रभु का वचन और दूसरा है जो लोग वचन का या वचन की व्याख्या करके आपको सुनाते हैं जब प्रभु ने अपने शिश्यों से कहा था कि मैं तुमको मनिश्यों को पकड़ने वाला बनाऊंगा तो प्रभु के कहने का मतलब ये था कि मैं तुमको ऐसा व् उला बुला कर उसको प्रभू का वचन सुना कर उसके जीवन में प्रभू की क्या इच्छा है इस बात को उस पर प्रगट करे प्रभू ने क्यों इस तरह से चुना प्रभू ने कितने लोगों को चुना जब हम ये प्रभू की चार जीवनियों को पढ़ते हैं तब हम देखत उन्हें और भी लोगों को चुना था लेकिन मुख्य रूप से 12 लोगों को चुना और उनसे कहा था कि मैंने तुम को इसलिए चुना कि तुम मेरी शिट्षाओं को सुनो उसको जानो उसको समझो और एक बार जब तुम उसको समझ लो तो जाकर लोगों को जिस तरह से जाल ड तुम उनको सही मार्ग दर्शन दे के उनको सही रास्ता दिखा कर उनके जीवन को अर्थपूर्ण, अर्थ से भरा हुआ, मतलब से भरा हुआ, बना सको, ये है प्रभू के कहने का मतलब, आप कहेंगे कि ये तो बड़ी अच्छी बात है, उनसे प्रभू ने ऐसा कहा, उनको बुलाया उनको ये कारी करने दीजिये। सुनिए, ये 2000 साल पहले की घटना है। और आज से लगबग 1900 साल पहले वो सब लोग गुजर गए। उनमेंसे प्रभु के जो शिष्य थे, उनमेंसे आखरी शिष्य भी लगबग 1900 साल पहले गुजर गए। उनमेंसे 12 शिष्य जो थे उनमेंसे एक शिष्य प्रभु का वचन लेकर अभी मैं जो मत्ती का सुसमाचार नामक गरंत पढ़ रहा हूं। आपको सुनारा इस गरंत की एक कौपी लेकर हिंदुस्तान आये थे पचास ईस्वी में। वो भी गुजर गए। तो सवाल ये उठता है कि क्या इसके साथ साथ प्रभु ने अपने बच्चों को और अपने शिष्यों को जो जिम्मेदारी दी थी वो जिम्मेदारी समाप्त हो गई क्या। उसका जवाब है जिम्मेदारी समाप्त नहीं हुई है। प्रभु ने अपने सेवाकारी के लगबक साड़े तीन साल इन बारा लोगों को ट्रेनिंग दी थी, जिसमें से एक ने प्रभु को ही धोका दिया, वो जाके आत्मतिया करके मर गया, प्रभु ने पहले से कहा था कि मैंने बारा चुना है, लेकिन उसमें से एक मेरे साथ नही है, बाकि ग्यारा थे जो प्रभु के जीवनकाल के बाद जब प्रभु का स्वरगार रोहन हुआ, उसके बाद सारी दुनिया में फैल गये और इन ग्यारा लोगों ने, और उसके अलावा प्रभु के शिश्यों ने एक को और चुना था, बारा, और उसके बाद प्रभु एक व्यक्ति को चुना था तेरा इन तेरा लोगों ने संसार के इतिहास को पूरी तरह से पलट दिया था आप पूछेंगे कि भाई साहब आपकी कहने का मतलब क्या है जी मेरे कहने का मतलब यही है कि संसार के पूरे इतिहास को इन तेरा लोगों ने पूरी तरह से पलट दिय था एक उदाहरण आज कल अपन कैलेंडर देखते हैं सब जगे कैलेंडर टंगे हुए हैं आज हम जानते हैं इस्वी 2017 है इस्वी 2017 का मतलब क्या है प्रभू इस्वी संसार में पधारे थे उनके पधारने के दिन से आज 2017 साल हो गये है उसके पहले के डेट्स अपन किस तरह से कैलकुलेट करते हैं इस्वी पूर्व आज से इस्वी पूर्व एक हजार में ये घटना हुई मतलब आज से 3017 साल पहले ये इस्वी पूर्व 2000 साल में ये घटना हुई संसार के इतिहास को ही दो भागों में प्रभु ईशु के आगमन ने बांट दिया है क्योंकि प्रभु के ये जो तेरा शिश्य थे इन्होंने सारी दुनिया में जाकर ये संदेश जो प्रभु ने उनको सुनाया था ये संदेश सुनाया उसके पीछे जो प्रिंसिपल था जो शाश्वत सत्य था वो सत्य यह है कि मैंने तुमको इसलिए बुलाया है कि तुम सारी दुनिया में जाकर लोगों को मेरे लिए पकड़ो जिस तरह से मचली को बेचने के लिए पकड़ा जाता है एक नया जीवन और एक अनुग्रह दे सको यह है प्रभू के कहने का मतलब प्रभू इस संसार से जब स्वरगा रोहन करके चले गए उसके पहले प्रभू ने एक बात कही थी जो उसके बाद प्रभू के शिश्यों ने भी बार बार लोगों को बताई और वो बात ये है ये है अभी तक इतनी प्रिश्ट भूमी कहने के बाद जो बात मैं अब आप से कहना चाहता हूँ वो बात ये है मेरे प्रिये भाई मेरी प्रिये बहन आपका आपकी उमर कितनी भी क्यो नहो आपका पेशा कोच भी क्यो नहो प्रभु ने आपको एक जिम्मेदारी दी है जिससे कभी भी भागने की कोशिश ना करें यहां जितने लोग बैठे हुए हैं चाहे बच्चे हो, बड़े हो, जवान हो, बूडे हो उन सब को प्रभु बुला कर उनसे कहते हैं कि देखो, तुम फलाना काम कर रहे हो, करते रहो लेकिन उसके साथ साथ मेरे लिए मनिश्यों को पकड़ना तुमारी जिम्मेदारी है इन लोगों से प्रभु ने कहा था कि आओ, मेरे पीछे आओ लेकिन मचली पकड़ने से इनको पूरी तरह से वर्जित नहीं किया था ये बात भी मैं याद दिलाना चाहता हूँ यह प्रभु को चुंगी देने का समय आया आजकल चुंगी उंगी कहीं नहीं देनी पड़ती है लेकिन आज से 50 साल पहले हिंदुस्तान में ये स्थिती थी कि आप कहीं भी चले जाएं आपको चुंगी देनी पड़ती थी यहां ये एरना कुलम यहां से 25 किलोमीटर दूर अंगमाली नाम की जगह है यहां से जब लोग नारी लंगमाली में ले जाते थे तो उनको टैक्स देना पड़ता था पुराने जमाने में हर जगह चुंगी के पोस्ट बने रहते थे आपने यहां नाम सुना होगा एक जगह है जिसका नाम है एडपडली टोल टोल का मतलब है वो जगह जहां चुंगी दी जाती है राजे महाराजाओं के समय वहाँ पर चुंगी वसूल करते थे तो जब प्रभु ईशु अपने शिश्यों के साथ घूम फिर रहे थे तो एक जगह चुंगी देने का जब समय आया तो प्रभु ने अपने शिश्य पत्रस से कहा जाओ मचली पकड़ो और जो पहली मचली तुमें मिले उसका मूँ खोलना उसमें तुमको एक सिक्का मिल जाएगा वो सिक्का तुम टैक्स के रूप में दे दो तो प्रभु ने अपने शिश्यों को उनको बुलाया है जरूर्थ है लेकिन उनके पेशे से रोका भी नहीं था ये बात मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ जो हम सब को ये बात याद दिलाता है कि प्रभु हम सब से ये उमीद करते हैं कि जब हम मेंसे हर व्यक्ति अपने अपने पेशे में रहे उस पेशे में रहकर भी उस नौकरी में रहकर भी जीवन बर हमारी जिम्मेदारी है क कि हम जा जाकर लोगों को पकड़ें और प्रभू के पास लाएं जिससे कि वे लोग प्रभू के द्वारा दिये जाने वाले उस नए जीवन को जान सके और उस नए जीवन को जान कर वे अपने जीवन में मुक्ती पा सके और मुक्ती पाने के बाद हमारी जिम्मेदारी समप् नहीं, प्रभु ने आज जिन शिश्यों को बुलाया था, उसमें पहले का नाम था पत्रस, प्रभु ने अपने स्वर्गा रोहन से पहले, पत्रस को बहुत strictly ये बात याद दिलाई थी, तीन बार पत्रस बड़ा दुखी हो गया था, क्योंकि प्रभु ने पत्रस से तीन बार एक प्रशन पूछा था, उसने का कि ए प्रभु आप मेरा दिल जानते हैं, मुझसे ये तीन तीन बार पूछने की क्या जरूरत है, प्रभु ने उसका उतर नहीं दिया, प्रभु ने तीनों बार उससे का कि जाओ, मेरे जो बच्च कि जिनों ने भी प्रभु ईशु के द्वारा नए जीवन का अनुभो किया है अब वो लोग प्रभु के वचन से इस बात को पहचान सकते हैं कि प्रभु ने उनको किसलिए बुलाया है और यदि नहीं पहचानते हैं तो यह उनकी गलती है क्योंकि प्रभु ने उनके बारे म अपनी जो इच्छा है उसे अपने वचन में दे दिया है उस वचन का पाठ करना और पाठ करके उसके द्वारा प्रभु की इच्छा जानना हमारी जिम्मेदारी है इसलिए जिनों ने भी नया जीवन पाया है प्रभु के द्वारा वे लोग प्रभु के वचन के द्वारा प सारी दुनिया में जाकर अपने आस पास जो लोग है उनको बुला बुला कर प्रभू के पास लाएं प्रभू से उनका परिशे करवाएं उनको बताएं कि प्रभू के द्वारा आपको एक नया जीवन मिलेगा आप जब उस नई जीवन को पाएंगे तो इस जीवन के दुख और परेशनियां जो हैं उसमें आपकी मदद के लिए प्रभू आपके साथ होंगे इतना ही नहीं पाप की सजा जो की मृत्यू है उस मृत्यू से आपको छुटकरा देकर इस नश्वर शरीर को जब हम छोड़ के चले जाएंगे तब प्रभू आपको एक अनश्वर कभी न ना होने वाला जीवन देंगे मनिश्यों को पकड़ने वाले मच्वे बनाऊंगा जब प्रभू ने कहा तो उसका मतलब ये है इतना ही नहीं यहां जितने लोग बैठे हैं उन में से जितने लोगों ने प्रभू ईश्यू को मुक्तिदाता की रूप में ग्रंड किया है ये जब तक मनिश्य संसार में हैं तब तक हर व्यक्ति तमाम तरह की मुसीबतों में फस जाता है और जब वो तमाम तरह की मुसीबतों में फस जाता है तो ईश्यूर की संतान जो प्रभू का बच्चा है उसको तसली देने के लिए या तसली देने की जिम्मेदारी प्रभू के अन्य बच्चों की है और इसलिए जब प्रभू का वचन कहता है कि मैं तुमको मनिश्यों को पकड़ने वाला मच्वा बनाऊंगा तो उसका दो अर्थ है ये दोनों अर्थ समझना हमारे लिए जिरूरी है पहला मतलब यह है कि तुम्हारी जिम्मेदारी है कि उन लोगों को लाओ जिससे कि वे नई जीवन का अन्भाव कर सके उसका दूसरा आर्थ ये है कि लोगों को बार बार प्रभू का वचन दो जिससे कि उनके जीवन में जो परेशानिया और दुख है उस मामले में वो लोग प्रभू के वचन को पहचान कर प्रभू की इच्छा को जान कर इन चीजों का हल पा सके आज मेरा सवाल है यहां जितने विश्वासी लोग बैठे हुए हैं उनसे क्या आपने इस बात को पहचाना है कि आपके उद्धार पाने के बाद प्रभू ने आपको इस संसार में एक उद्देश के साथ रखा है यदि सिर्फ उद्धार प्रभू का लेच्शी होता तो उद्धार पाते ही हमको संसार से अपने पास ले जा सकते थे लेकिन प्रभू ऐसा नहीं करते हैं क्योंकि जब हम प्रभू इश्व के द्वारा ये नया जीवन पा लेते हैं उस नए जीवन को पा लेने के बाद हमारा जो बाकी जीवन है, 40, 50, 60, 80, 90 या 100 साल का जो बाकी जीवन है, इन बाकी सालों में मेरी और आपकी जिम्मेदारी है कि जो नए जीवन हमने पाया है वो दूसरों को दिलवाएं, जो तसली प्रभू से हमको मिली है वो तसली दूसरों तक पहुँचा है और जो संदेश प्रभू ने हमारे हाथ में सौपा है, वो संदेश दूसरों तक पहुँचा है, या आपने पहचाना है क्या, शायद इतने सालों आप अलग-अलग पेशे में रहे हैं, आप सुबह से शाम तक परिश्रम करते हैं नौकरी में घर पे लेकिन कभी आपने पलट के सोचा है क्या कि ये सब किसलिए है क्यों प्रभू ने आपको इस संसार में रखा है क्या प्रभू का उद्देश है मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को जानता हूं जिनों ने अपने जीवन में इस उद उद्देश को पहचाना नहीं है जिसने अपने जीवन के प्रती प्रभू के उद्देश को नहीं पहचाना उस व्यक्ति के पास सब कुछ होते हुए भी वो आभागा कंगाल और नंगा है क्योंकि उसके जीवन में कोई माइना या मतलब नहीं है लेकिन जिस व्यक्ति ने अपने जीवन के लिए प्रभू के उद्देश को समझ लिया है वो व्यक्ति जीवन में चाहे कितना भी संगर्ष कर रहा हो इन सब संगर्षों के बावजूद वो अपने जीवन में प्रभू की इच्छा को पूरी करता है अपन लोग अपनी भाषा में बाइबल का पाठ करते हैं इंदुस्तान की लगबग 20 भाषाओं में जिस व्यक्ति ने अध्यान किया था उस व्यक्ति का जीवन जरा देखें उस व्यक्ति के जीवन के बारे में हम देखते हैं बिजली आ गई है प्रभू का धनिवाद हो थोड़ी और ज्यादा रोशनी में बैठकर प्रभू के वचन का अध्यान करेंगे जिस व्यक्ति ने हिंदुस्तान की लगबख बीस भाषाओं में प्रभू के वचन का ध्यान किया था उस व्यक्ति ने अपने जीवन में असीमित संगर्श किये थे उसकी वाइफ बीमारी से पीडित लगबख पूर्न रूप से पागल हो गई थी उसने कई बार अपने पती के हत्या की कोशिश की उन दिनों बिजली नहीं थी मैं यह याद दिलना चाहता हूँ आज हम सब बिजली बिजली के बिना जी नहीं सकते लेकिन एक सिंचुरी पहले जब बिजली नहीं थी लट्टू की रोशनी में बैठ कर रात रात उस व्यक्ति ने प्रभु के वचन का ट्रांसलेशन भारतिय भाषाओं में किया और एक बार क्या हुआ अचानक आग लग गई और उन्होंने पिछले दस या भी साल जो कुछ किया था सब कुछ जल कर राक हो गया मैं और आप उस जगह पर होते क्या करते शायद हम यह सोचते है अरे छोड़ो प्रभू की इच्छा नहीं है मैं प्रभू के लिए तो यह सब कर रहा था प्रभू चाहे तो आग से बचा सकते थे नहीं बचाए इसका मतल़ है कि प्रभू की इच्छा नहीं है इसलिए छोड़ो मैं यह नहीं करता मैं किसी कोई और काम करूंगा बहुत ही विद्वान आदमी था वो चाते तो यह सब छोड़कर अच्छी सी नौकरी पा सकते थे नहीं उन्हें फिर से अपने जीवन को उस कार्य के लिए समर्पित किया जो यह घटना मैंने आपको यह बात बताने के लिए यह घटना बताई है जो व्यक्ति अपने जीवन के प्रती प्रभू की इच्छा को जानता है और पहचान गया है उसके जीवन में चाहे कितनी भी मुसीबते आए कितनी भी परेशनी आए उसके जीवन में वो लट्शी जरूर रहेगा मुझे उस तिशा में जाना है प्रभु ने मुझे उस तिशा में जाने के लिए बुलाया है और इसलिए मैं ना तो बाई और देखूंगा ना दाई और देखूंगा मैं अपने लेक्षी के प्रती चलता रहूंगा आज यहां जितने भाई बहन उपस्तित हैं उन मेंसे जितने लोग ने प्रभु को मुक्ति दाता के रूप में पाया है उनसे आज मेरा पहला प्रश्न जो हमने अभी तक सुना है उसके संदर्ब में मेरा पहला प्रश्न है प्रिय भाई प्रिय बहन आपके जीवन के प्रती आपके जीवन के बारे में प्रभु की जो इच्छा है उसको आपने पहचना है क्या यदि आज आपसे पूछा जाये प्रिय भाई, प्रिय बेहन, आपके जीवन के प्रती प्रभु की क्या इच्छा है? आप जवाब दे सकेंगे क्या? यदि आप कहें कि मेरी प्रभु की इच्छा है कि मैं सुबह से शाम तक नौकरी करूँ परिवार को खाना खिलाओं या आपकी गलत फेहमी है नौकरी आदी इस संसार में प्रभु ने हमको जीवन के लिए दिया है लेकिन जीवन के लिए जो दिया है उसके ऊपर प्रभु का एक और उद्देश है उस उद्देश को आपने पहचाना है क्या ये है आज मेरा पहला प्रश्न मेरा दूसरा प्रश्नी ये है कि यदि आपने उस उद्देश को पहचान लिया है तो उस उद्देश की पूर्ती के लिए आपने क्या किया है? पिछले सालों में क्या किया है? आने वाले दिनों में आप क्या करने जा रहे हैं? आज इस हौल को छोड़ कर जाने से पहले जितने भाई और बहन यहां प्रभू का वचन सुन रहे हैं, उनसे मेरा अनिरोध है, य प्रभू के लिए बुलाया है, बिजनस के लिए बुलाया है, फिचन में काम करने के लिए बुलाया है, नहीं! यह इस तरह के पेशे हैं, जो प्रभू ने आपको जीने के लिए दिया है, लेकिन आपको प्रभू ने जीने के लिए आउसर इसलिए दिया है कि जीकर जीवन का एक अच्छा पॉर्शन प्रभु के लिए दूसरों को पकड़ कर प्रभु के पास लाने वाले बने वो कर रहे हैं क्या जरा अपने आप से पूछिए कि मैं पिछले 20, 30, 40, 60 साल से इस संसार में हूँ मेरे द्वारा कम से कम चार लोगों को जीवन में आशा मिली है उनके जीवन को निराशा से आशा में बदलने के लिए मैंने अपने आप का उपयोग किया है क्या जो लोग नरक के और दोड़ते हुए जा रहे थे उनको पकड़ कर प्रभु के पास लाने के लिए मैंने कुछ किया क्या ये प्रश्न मेरा रिक्वस्ट है मेरा अनिरोध है कि प्रभु की वाणी जितने लोग आज इस सभा में सुन रहे हैं उनमें से हर व्यक्ति अपने आप से पूछे मैंने ये प्रश्न बहुत साल पहले अपने आप से पूछना शुरू किया था जब मैं आपके सामने खड़े होकर आज शाम को पूर्ण उत्सा के साथ नौन स्टॉप जब प्रभु का वचन सुनाता हूं तो आपको लगेगा कि ये शास्त्री सर्तो बहुती स्वस्थ और बहुती उर्जा से भरे हुए व्यक्ति हैं अरे इनको क्या परेशानी है ऐसा नहीं है मैं आपको बताना चाहता हूं इसके पहले भी मैंने आपको बताया है पंद्रस साल की उमर में मैं रोगी हो गया था अठारा साल की उमर में उन लोगों ने डॉक्टर्स ने मुझे दवाई देनी शुरू की बोल दिया कि बेटे 35 साल से जादा नहीं जीयोगे और इसलिए सात्विक भोजन खाओ पढ़ाई लिखाई छोड़ दो सन्यासी के समान जीवन बिताओ 35 साल तक तो जीना ही है सिर्फ जीना है मतलब और 17 साल दो बाते और नोंने कह दे थी पढ़ाई लिखाई छोड़ दो और शादी ना करना तुम से जो है शादी का भार सहा नहीं जाएगा तुम मर जाओगे और यदि शादी करने की बेवकुफी करोगे तो बच्चे ना हो बच्चे हो तो तुम तुरंत मर जाओगे मैंने पढ़ाई की पचास साल की उमर तक पचास पच्पन तक शादी के बाद भी पढ़ता रहा दो बच्चे भी हुए और ऐसे बच्चे कि आपकी सारी एनरजी उनमें खप जाए क्यों? क्यों? सवाल यह है कि मैंने क्यों पढ़ाई नहीं त्यागा? मैंने क्यों नौकरी की? मैं क्यों जीवन के हर पहल आगे बढ़ा? इसके पीछे कारण है जब मैं B.A.C. में पढ़ रहा था तब प्रभू के वच्चन से जिस तरह से आज मैं आपको वच्चन सुना रहा हूं उस तरह से एक पुस्तक के द्वारा प्रभू का वच्चन मेरे पास आया सुनो मेरे बच्चे तुम बीमार हो? मैं जानता हूं तुम कमजोर हो? मैं जानता हूं मैं तुमारा सृष्टा हूं मैंने तुमारी सृष्टी की है तुम कहे को परेशन होते हो मैं तुमको चंगा ही नहीं दूँगा प्रभु ने मुझे कभी चंगा ही का प्रामिस नहीं किया मुझे कभी चंगा ही नहीं मिली है लेकिन प्रभु ने मुझे प्रामिस किया मैं तुमको देखूंगा क्यों? इसलिए कि मैंने मेरे बेटे तुमको एक विशेश उदेश्य के साथ बुलाया है. मैं भी यसी फस्ट यर में पढ़ रहा था. मैंने उस समय प्रभू के सामने घुट ने टेक कर कहा कि प्रभू, मेरे जीवन में आपका एक विशेश उदेश्य है, इस बात को आज मैं पहचान गया हूँ और मैं अपना पूरा जीवन उस उदेश्य की पूरती के लिए अरपित करता हूँ. आज मैं आपके सामने खड़ा हूँ, यदि इस फूरती के साथ चलता फिरता हूँ, बातचित करता हूँ, संदेश देता हूँ, तो वो इसलिए नहीं है कि मैं बहुत हटा-कटा मजबूत और स्वस्त व्यक्ति हूँ, जी नहीं, मैं बीमार हूँ, तमाम तरह की बीमारिया हैं, कई प्रकार के डॉक्टरों से मैं चंसल्च करता हूँ, तमाम दवाया खाता हूँ, एक दिन में 10 के करीद दवाया खाता हूँ, लेकिन इसके बावजूद आपन नहीं लगाओंगा, हाँ, जिस दिन विस्तर से उठ नहीं पाता, तीन महिने में कभी-कभी एक ऐसा आउसर आता है, एक दिन आता है, जब मैं विस्तर से उठ नहीं पाता, तो उस दिन जरूर विश्राम करता हूँ, बाकी सब दिन मैं दोड़ भाग करता हूँ, क्यों? उनिस सो इकत्वर में प्रभु ने मुझे से बात की मुझे अपने वचन के द्वारा ये बताए कि मेरे बेटे तु मेरी संतान है तेरे नए जीवन प्राप्त करने के बाद तुझे मैंने एक उदेश के साथ रखा है तु अपने जीवन मेरे हाथों में दे दे और मैं तेरी अगवाई करूँगा तब से हर दिन मैं उस लेक्षी के साथ जीता हूँ ओ आप कहेंगे तो शास्त्री सर आप परफेक्ट हो गये क्या देखे यदि मैं परफेक्ट हो गया होता तो प्रभु ने मुझे कभी उठा लिया होता कि बेटे तु वहाँ उन लोगों के दीच में ना रह परफेक्शन पूर्णता कभी हमारे जीवन में नहीं है लेकिन हाँ मुझे 1971 से ये बात सपष्ट मालूम है कि प्रभु ने मुझे किसलिए बुलाया है उसके बाद मैंने नौकरी की इसले की नौकरी पेशा वो जीवन के लिए एक साधन है एक मार्ग है लेकिन जीवन का उद्देश ही नहीं है इन दोनों में अंतर हम समझें जो जीवन का साधन है और जो जीवन का उद्देश है साधन के रूप में मैंने नौकरी की उद्देशी की रूप में प्रभू ने मुझे जिस बात के लिए बुलाया उसके प्रती समर्पन के साथ आज भी मैं जी रहा हूँ मैं इस बात को याद दिलाना चाहता हूँ हर सुबह जब मैं उठता हूँ तो भयानक दर्द के साथ उठता हूँ शरीर कहता है कि लेटे रहो लेटे रहो लेटे रहो तुमको कौन सी नौकरी के लिए जाना है तुम्हे कौन अब बच्चे पालने हैं तुमारे बच्चे तो अपने पेरों पे खड़े हो गए हैं इसलिए घंटे वर और लेट लो बच्चे लेकिन अक्सर हमेशा तो नहीं उठ पाता शरीर कम्जोर है तो लेकिन अक्सर इन सब दुख और दर्द के बावजूद जबरदस्ती मैं सुबह उठकर अपने कामों में लग जाता हूँ किन कामों में? मुझे जिन बातों के बारे में मालूम है कि प्रभू ने मुझे बुलाया है किन बातों के लिए बुलाया है? वो कभी और बात करेंगे मुझे किसी और बात के लिए बुलाया है? आपको किसी और बात के लिए बुलाया है? कि सुदेशी के लिए बुलाया है, इसको समझ कर, काम कीजिए, ऐसा करेंगे, तो शारिरिक कमजोरी, मानसिक कमजोरी, आर्थिक कमजोरी, जीवन की परेशानिया, सामजिक परेशानिया, इन सब के बावजूद, आप अपना जीवन, एक अर्थपूर्ण जीवन बिता सकेंग और इसलिए एक बार और मैं जितने भाई यहां बैठे हैं और जितनी बेहने प्रभू की वाणी सुन रहे हैं उनसे पूछना चाता हूँ क्या आपके जीवन में ऐसा ठ्षन आया है जब आपने इस बात को महसूस किया कि प्रभू ने आपको किस बात के लिए बुलाया है किस लट्ष के लिए बुलाया है यदि नहीं तो आज घुटने टेक कर प्रभू से याचना कीजिए कि आपके जीवन का लट्ष आपको प्रभू प्रगट करके दें हाँ इस सभा में ऐसे कुछ भाई और बहन भी मौजूद हैं जिनोंने आज तक प्रभू ईशु को मुक्तिदाता के रूप में ना तो ग्रहन किया है ना पहचाना है उन लोगों से मेरा एक अनुरोध है मेरे प्रिये भाई मेरी प्रिये बहन मैंने अपनी जीवन में प्रभू का लच्छी इसलिए पहचाना कि आज से बहुत साल पहले मैंने प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन किया और प्रभू का बच्चा प्रभू की संतान बन गया यदि ये अनभाव आपके जीवन में नहीं हुआ है तो मेरा अनिरोध है प्रिय भाई प्रिय बहन प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन करें आप कहेंगे कि भाई साब ये प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन करने का क्या मतलब है आज इस सभा के बाद हम थोड़ा चाई पानी के लिए समय निकालेंगे, उस समय मेरे पास आईए, मैं ये बात आपको समझा दूँगा, भाई जेफरी, भाई क्रिस्टी, वो भाई मैथ्यूस जो यहाँ पर गाने में अगवाई कर रहे थे, पीछे चले गए हैं, उसके अला पूछ कर देखिए कि प्रभु इशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहंट करने के बाद जीवन में किस तरह से खुशी और शांती आती है, तो यहाँ जब इतने सारे लोग और भी हैं, मैंने थोड़े से नाम बताए हैं, और भी हैं, सब लोग हिंदी में नहीं बता सक बहनों में से भी कई हैं, जो हिंदी में ये बाते आपको समझा सकती हैं, मैंने इतने लोगों के नाम इसलिए लिए, जिससे आप इस बात को याद रखें, कि हम ये संदेश देकर आपको यहां से खाली हाँ नहीं भीजना चाहते, हम चाहते हैं कि प्रभु इशु इस संसा में पापियों को मुक्ति देने के लिए पधारे थे और उस मुक्ति को भी ना पाए, आप इस होल से ना जाए, उस मुक्ति को पालीजे, जब मुक्ति को पालेंगे तब प्रभु आपको ये बताएंगे कि आपकी जीवन का असली उद्देशी क्या है, और जब असली उद् आज प्रभु ने इस तरह से एक साथ एकतरित होकर प्रभु के वच्चन को सुनने के लिए हम सबकी मदद की उसके लिए मैं प्रभु का शुक्र गुजार हूँ प्रभु आप सबके साथ रहें आप सबकी मदद करें जै मसी की